I am Simran Sahni and आज मैं पढ़ाऊंगी आपको class 9 की इंग्लिश का chapter the sound of music part two shehnai of Bismillah Khan. तो आज हम इस चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन देखेंगे। तो ये उस्ताद bismillah khan की पिक्चर है।
कौन है उस्ताद?
उस्ताद bismillah khan वो एक शहनाई प्लेयर है। तो बेसिकली इस चैप्टर में हमें पढ़ना है दैट ये जो शहनाई है ये कैसे बनी, मतलब कि इसका इन्वेंशन कैसे हुआ। पहले ज़माने में शहनाई नहीं हुआ करती थी, एक दूसरा इंस्ट्रूमेंट हुआ करता था जिसका नाम था पुंगी। अब जो ये पुंगी होती थी उसकी आवाज़ बहुत ही आप कह सकते हो बेसुरी होती थी, कर्कश आवाज़ होती थी, अच्छी नहीं होती थी, इसलिए लोगों को पुंगी पसंद नहीं थी। एंड इनफैक्ट जो औरंगज़ेब थे, मुग़ल रूलर औरंगज़ेब जो थे, उन्होंने तो पुंगी को अपने एम्पायर में बैन कर दिया था कि कोई भी पुंगी को बजाएगा ही नहीं। तो भाई पुंगी तो बैन हो गई, फिर ये शहनाई कैसे बनी एंड bismillah khan शहनाई के एक्सपर्ट कैसे बने और कैसे उन्हें इतने सारे अवार्ड्स मिले, ये हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो let us start the chapter. आज मैं ये चैप्टर का आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन दूंगी। I explain you in this chapter because as you guys know that आपके एग्जाम्स का पैटर्न चेंज हो गया।
everything.
You are getting one markers, MCQ, short questions and even insight based true false question in English. तो इसलिए आप लोगों को चैप्टर समरी पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। चैप्टर की detail study is important. Detail study मैं आज आपको यहाँ देने वाली हूँ। अगर आपको इस चैप्टर के notes, MCQ, long, short, literary, poetic devices, English का सिलेबस चाहिए, नाइन्थ का, एसएसटी का नोट्स चाहिए, क्वेश्चन आंसर चाहिए, तो उसके लिए मेरी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक गिवन है। वहाँ पे मैं class 9 के इंग्लिश के सारे चैप्टर्स के, एसएसटी के एंड साइंस के चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के पीडीएफ डालती हूँ। You can go and access it if you want to. ठीक है, तो यहाँ बताया, ये देखो, ये थी एक पुंगी।
वैसे मैंने आपको बताया
जो पुंगी थी उसके आवाज़ बहुत बेसुरी होती थी, इसलिए जो औरंगज़ेब थे उन्होंने अपने एम्पायर के अंदर पुंगी का बजाने के ऊपर बैन लगा रखा था।
ये सेशन तो एक
शहनाई कैसे बनी, लेटेस्ट स्टडी। तो देखो, एक बार की बात थी, एक बार्बर फैमिली यानी कि एक नाई की फैमिली थी, बट वो सिर्फ नाई नहीं थे, बार्बर नहीं थे, साथ ही के साथ वो एक प्रोफेशनल म्यूजिशियंस भी थे। तो उनकी फैमिली में से एक बार्बर ने, जो एक म्यूजिशियन भी था, उसने सोचा कि मैं इस पुंगी को इम्प्रोवाइज़ करूँगा, यानी कि इस पुंगी की हालत सुधारूंगा कि इसमें से अच्छी आवाज़ आने लगे। ओके, तो उस बार्बर ने डिसाइड करा कि मैं पुंगी को एक अच्छा वेरिएशन दूंगा। तो उसने क्या करा, जो पुंगी थी देखो पहले ये ऐसी मोटी सी होती थी, तो उसने उसके वेरिएशन लेने के लिए क्या करा, एक लॉन्ग और ब्रॉड हॉलो पाइप लिया, लॉन्ग ब्रॉड हॉलो पाइप, और जस्ट लाइक अ फ्लूट था वो, बांसुरी जैसा था, बस आगे ये उसके एक और पार्ट था, उसको लिया उसने और उसको जब बजाया तो उसमें से बहुत मेलोडियस आवाज़ निकली, पुंगी जैसी कर्कश आवाज़ यानी कि बेसुरी आवाज़ नहीं निकली। जब उसने इस हॉलो पाइप में से उनके ऊपर फिंगर्स रखते देखा, आपने बांसुरी बजाते हैं तो ऐसे फिंगर्स रखते हैं फ्लूट के ऊपर, वैसे ही जब शहनाई को बजाया गया तो उसमें से बहुत मेलोडियस आवाज़ निकली। अब जो बार्बर था वो बहुत खुश हो गया कि यार मैंने तो पुंगी का एक बेटर वर्जन निकाल दिया, इसमें से तो इतनी मेलोडियस आवाज़ आ रही है। तो वो जो नाई था, किसने बनाई थी ये, नाई ने बनाई थी ना, तो वो जो नाई था वो ये जो उसने नया इंस्ट्रूमेंट बनाया था उसको लेकर जाता है किंग के पास। जब वो किंग के पास लेकर जाता है और किंग को वो बजा कर दिखाते हैं तो किंग बहुत इम्प्रेस हो जाते हैं। फिर कल्चर शुरू हो जाता है इस इंस्ट्रूमेंट को बजाने का। बट इस इंस्ट्रूमेंट का जो अभी पुंगी से इम्प्रोवाइज़ हुआ तो उसका नाम नहीं रखा गया था, तो इसलिए जब इस इंस्ट्रूमेंट को शाह के चैम्बर्स में बजाया गया, शाह कौन? मुग़ल रूलर्स का ज़माना चल रहा था उस समय, तो जब मुग़ल रूलर्स को शाह बोला जाता था, शाह, तो जब मुग़ल रूलर के चैम्बर के अंदर यानी कि उनकी सभा के अंदर जब इस नए इंस्ट्रूमेंट को बजाया, किसने बजाया? एक नाई ने बजाया, तो उसका नाम रख दिया गया शहनाई। जो शहनाई में से आवाज़ निकलती थी, जो मेलोडी इसमें से निकलती थी, इट वॉज वेरी ऑस्पिशियस, यानी कि बहुत सुरीली आवाज़ निकलती थी।
और दोबारा
एंड इस शहनाई का यूज़ करे जाने लगा टेम्पल्स के अंदर और नॉर्थ इंडियन वेडिंग्स के अंदर। अभी कभी आप वेडिंग में जाते हो तो बाहर एक स्टेज सा लगा होता है और वहाँ पे तीन चार शहनाई प्लेयर्स बैठे होते हैं और वो शहनाई बजा रहे होते हैं मीठी मीठी आवाज़ वाली। तो शहनाई की आवाज़ को काफ़ी ऑस्पिशियस, ऑस्पिशियस मतलब कि काफ़ी शुभ माने जाने लगा। एंड जो भी कोई ऑस्पिशियस वर्क होते थे, कार्यक्रम होते थे, प्रोग्राम्स होते थे, उसमें शहनाई को प्ले करे जाने लगा। तो जो वो नाई था वो सक्सेसफुल हुआ और उन्होंने वो पुंगी को अच्छा कर दिया, एक नया इन्वेंशन करा और बनाई उन्होंने शहनाई, ठीक है। और शहनाई जैसे मैंने आपको बताया टेम्पल्स एंड वेडिंग्स में प्ले करी जाती थी। अब शहनाई प्लेइंग मोस्टली टेम्पल्स में, वेडिंग्स में ऐसे ही प्ले करी जाती थी, बट शहनाई को क्लासिकल स्टेज पे यानी कि क्लासिकल म्यूजिक की फॉर्म में लेकर आते हैं उस्ताद bismillah khan. अब ये उस्ताद bismillah khan कौन है, इनकी क्या क्या अचीवमेंट्स है, ये हमें अब इस चैप्टर में पढ़ना है।
ओके तो
उस्ताद bismillah khan बिहार में रहते थे। जब वो पाँच साल के थे तो पॉन्ड के पास में रोज़ गिल्ली डंडा खेला करते थे एंड उनको सिंगिंग का बहुत ज़्यादा शौक था, तो वो रेगुलरली जाते थे बिहारी जी टेम्पल में भोजपुरी चैता गाने के लिए। वो थे मुस्लिम, बट देखो आप हिंदू टेम्पल में जाके चैता, एक भोजपुरी सॉन्ग वो गाते थे। एंड एक बार उन्हें प्राइज़ मिलता है जब वो चैता सॉन्ग गाते हैं, भोजपुरी लैंग्वेज का जो सॉन्ग जब वो गाते हैं टेम्पल के अंदर, तो वहाँ के जो लोकल महाराजा होते हैं वो उन्हें गिफ्ट में लड्डू देते हैं जो 1.25 केजी का होता है। तो सोचो कितना बड़ा लड्डू वो होगा, 1.25 किलोग्राम का लड्डू वो देते हैं। तो ये ऑलमोस्ट बहुत साल पहले की बात है, 80 ईयर्स पहले की बात है। एंड उसके बाद हम जर्नी पढ़ेंगे अब कि कैसे 1.25 किलोग्राम का लड्डू उनका फर्स्ट अवार्ड था और कैसे आज के टाइम तक उन्हें कितने बड़े बड़े अवार्ड्स मिले हैं, भारत रत्न उन्हें मिला है, पद्म भूषण उन्हें मिला है। तो वो जर्नी उनकी कैसी रही वो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो लेट अस सी कब बॉर्न हुए थे उस्ताद bismillah khan, कौन सी जगह पर बॉर्न हुए थे एंड कहाँ उन्होंने अपने करियर की शुरुआत करी।
ओके तो
उस्ताद bismillah khan बॉर्न कब हुए थे, यानी कि बर्थ डेट आपको याद रखनी है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 1916।
And he belong to a well known family of musician और उनकी फैमिली म्यूजिशियंस की ही थी, यानी कि उनके फादर उनके ग्रैंडफादर दोनों ही बहुत अच्छे शहनाई प्लेयर्स थे। शहनाई तो उस वाले बार्बर ने बनाई थी, बिस्मिल्लाह खान ने शहनाई नहीं बनाई है, वो बस प्ले करते थे उसको। तो उनके ग्रैंडफादर का नाम याद रखना रसूल बख्श खान एमसीक्यू के लिए, एंड उनके जो फादर थे उनका नाम क्या था, पैगंबर बख्श, ठीक है, खान। तो दोनों के दोनों जो थे उनके फादर ग्रैंडफादर जो भोजपुरी किंग्स थी उनके कोर्ट में शहनाई प्ले करते थे। किंग्स का ज़माना था उस समय, इंडिपेंडेंस से भी पहले की बात है, तो किंग की कोर्ट में सभाओं में वो भी शहनाई प्ले करते थे, ठीक है। अब जो हमारे बिस्मिल्लाह खान थे वो भी बचपन से म्यूज़िक में, शहनाई प्लेइंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेते थे।
थे।
बिस्मिल्लाह खान का इंटरेस्ट कैसे बना शहनाई प्लेइंग के अंदर, तो जब वो छोटे थे, ऑलमोस्ट वो तीन साल के थे, तो उनकी मदर ना उनको उनके मेटरनल अंकल के घर ले जाती है। मेटरनल अंकल मतलब उनके मामा के यहाँ, मेटरनल अंकल होते हैं मामा, उनके मामा के घर ले जाती है जो रहते थे बनारस में। बिस्मिल्लाह खान कहाँ पे पैदा हुए थे? बिहार में। बनारस कहाँ है? यूपी में। तो उनकी मदर जो है यूपी के बनारस में बिस्मिल्लाह खान को उनके मामा के घर पे लेके जाते हैं। उनके मामा को वो शहनाई बजाते हुए देख के बहुत फैसिनेट हो जाते हैं। यानी कि आप देखो यहाँ पे बिस्मिल्लाह खान के दादा और पापा भी शहनाई प्लेयर्स थे एंड उनके जो मामा थे मेटर्नल अंकल, वो भी एक शहनाई प्लेयर थे, वो बनारस में रहते थे। और जब वो तीन साल के थे, जब उन्होंने अपने मामा को शहनाई बजाते हुए देखा तो वो बहुत फैसिनेट हो जाते हैं।
ओके तो वो अपने
अंकल को देखकर, यानी कि अपने मामा को देखकर इतने फैसिनेट हो जाते हैं शहनाई बजाता हुआ देख के कि वो उनके साथ ही रहना शुरू कर देते हैं। जैसे कि उनके मामा जिनका नाम क्या था, अली बख्श। याद रखना मामा का नाम क्या है, अली बख्श खान। उनके दादा का नाम क्या था, रसूल बख्श, एंड उनके फादर का नाम क्या था, पैगंबर बख्श। तीनों एमसीक्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अली बख्श खान जो थे, उनके जो मामा थे वो विष्णु टेम्पल में जो थे बनारस के, वहाँ पे एम्प्लॉयड थे और वहाँ पे शहनाई बजाते थे। तो जब उनके मामा जाते थे विष्णु टेम्पल में, अब हम बनारस आ गए हैं, वहाँ पे जब उनके मामा जाते थे शहनाई बजाने के लिए तो रोज़ जाते थे जो बिस्मिल्लाह खान थे वो रोज़ अपने मामा के साथ में वहाँ पे उनको अकम्पनी करते थे। अली मामा मंदिर में बैठ के शहनाई बजाते थे और वो साथ में बैठ के उनके शहनाई को रोज़ सुना करते थे, सुनते बजाना सुनते थे।
कि उनके बक्स वो वो शहनाई थे
धीरे धीरे उन्होंने खुद से प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया शहनाई बजाने को। तो slowly he started getting lessons in playing the instrument and would sit practising throughout the day. इतनी उनके अंदर लगन थी कि वो पूरे पूरे दिन बैठ के शहनाई बजाने की प्रैक्टिस करते थे।
वो वो
बालाजी टेम्पल, मंगला टेम्पल, हर जगह पे जाकर शहनाई बजाते थे और गंगा के किनारे बैठकर पूरा पूरा दिन सॉल्टीट्यूड में यानी कि अकेले बैठकर शहनाई बजाने की प्रैक्टिस करते थे। तो ऐसे ही कर करके उन्होंने अपनी शहनाई बजाने का जो टैलेंट था उसको बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कर लिया and he is one of the best shehnai players. Flowing waters of Ganga, उन्होंने बताया कि जो गंगा का पानी बह रहा होता था वो उनको बहुत ज़्यादा you can say that motivate करता था। एंड जो उनकी जो शहनाई प्लेइंग की जो क्वालिटी इतनी अच्छी हुई है वो because of river Ganga हुई है, क्योंकि जब वो रिवर गंगा के पास में बैठ के प्रैक्टिस करते थे, रियाज करते थे, तो वहाँ पे पीसफुल एनवायरनमेंट के अंदर उनकी प्रैक्टिस ज़्यादा अच्छी होती थी। ठीक है, अब नेक्स्ट पैराग्राफ पढ़ते हैं। तो शहनाई बजानी आ जाती है bismillah khan को, और जब वो 14 इयर्स के हो जाते हैं तो अपने मामा के साथ में, कौन, उनके जो अंकल थे उन्हीं के साथ में इलाहाबाद म्यूज़िक कॉन्फ्रेंस में जाते हैं। जब वो इलाहाबाद म्यूज़िक कॉन्फ्रेंस में जाते हैं तो वहाँ पे उन्हें मिलते हैं उस्ताद फैयाज़ खान। कौन? उस्ताद फैयाज़ खान। वन मार्कर है, एमसीक्यू है। मैंने आपको बोला है कि ये चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन है, तभी मैं यहाँ पे आपको सब कुछ बता रही हूँ। मामा कौन थे, उनके पापा कौन थे, दादा कौन थे और किसने उनकी क्या तारीफ़ करी थी। जब वो इस कॉन्फ्रेंस में गए होते हैं इलाहाबाद म्यूज़िक कॉन्फ्रेंस में, तो यहाँ पे जब उन्हें उस्ताद फैयाज़ खान मिलते हैं, वो उनको बोलते हैं work hard and you shall make it, यानी कि वर्क हार्ड करो और तुम कर लोगे जो तुम करना चाहते हो, यानी कि वर्क हार्ड करते रहो and you will be the best shehnai players one.
तो तो आपको यहाँ
और ऐसा ही होता है जब इंडिया का ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन खुलता है। कब खुला था all India radio station? Lucknow में खुलता है 1938। एक और वन मार्कर आ गया है जो आपको याद रखना है। ऑल इंडिया रेडियो सुना आप लोगों ने, कौन से नंबर पे आता है, कभी फ़ोन में सर्च करके देखना। ऑल इंडिया रेडियो खुलता है लखनऊ के अंदर इन 1938। वहाँ पे bismillah khan को काम मिल जाता है as a professional shehnai player. ये उनका बिग ब्रेक होता है, यानी कि फर्स्ट जॉब होती है उनकी ये as a shehnai player in the All India Radio Lucknow. He soon became an often hearted shehnai player on radio. And radio के ऊपर वो इतने फेमस हो जाते हैं, उनकी जो शहनाई प्लेइंग थी उसके पूरे इंडिया दीवाना हो जाता है और वो फेमस हो जाते हैं। उस ये तो 1938 में उनको पहला ब्रेक मिला था। उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जिस दिन इंडिया को आज़ादी मिली, जब हमें आज़ादी मिली, जब रेड फोर्ट पे खड़े होके जवाहरलाल नेहरू ने स्पीच दी थी ट्रिस्ट विद डेस्टिनी, तो उस दिन उस सभा के अंदर ये जो हमारा जश्न हो रहा था इंडिपेंडेंस का, उसमें भी शहनाई किसने बजाई थी? उसमें भी शहनाई बजाई थी उस्ताद bismillah khan ने। तो ये भी इंडिपेंडेंस मिला तो भी इंडिपेंडेंस का जो जश्न हो रहा था उसमें शहनाई किसने बनाई?
जब ये भी आपको याद
उस्ताद bismillah khan ने उसमें शहनाई बजाई थी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, रेड फोर्ट पे 15 अगस्त 1947 को जब जवाहरलाल नेहरू ने ट्रिस्ट विद डेस्टिनी स्पीच दी, तब भी शहनाई बजाई थी bismillah khan जी ने। ओके, उसके first Indian to perform at the prestigious Lincoln Center Hall in the United States of America, यानी कि देखो इतने पुराने समय में उनको लिंकन हॉल में बुलाया गया, लिंकन सेंटर हॉल जो था अमेरिका के अंदर शहनाई बजाने के लिए।
केम the बाद अब आप
तो फर्स्ट चीज़ आपको ये याद रखनी है। उसके बाद ये देखो, he also took part in the world exposition in Montreal और Cannes art festival and in Osaka trade fair. ये तीनों अलग चीज़ें याद रखो। कांस फेस्टिवल जो है ये फ्रांस के अंदर होता है, वर्ल्ड एक्सपोजिशन होती है ये मॉन्ट्रियल में and in the Osaka trade fair. तो ये इनकी थ्री बिग अचीवमेंट्स है। पहला हमने पढ़ा लिंकन हॉल और बाकी तीन कौन सी है? वर्ल्ड एक्सपोजिशन इन मॉन्ट्रियल में जाकर उन्होंने शहनाई बजाई, कांस आर्ट फेस्टिवल में उन्होंने शहनाई बजाई और ओसाका ट्रेड फेयर में भी उन्होंने क्या बजाई? शहनाई बजाई। तो ये आप एक तरीके से कह सकते हो उनके फॉरेन अचीवमेंट्स है। इतना फेम लेकर आए वो इंडिया के अंदर, तो ये उस्ताद bismillah khan जी के फॉरेन अचीवमेंट्स है। ठीक है, ये हो गए फॉरेन अचीवमेंट्स। और अगर हम इंडिया की बात करें तो उन्हें सारे बड़े-बड़े जो हमारे अवार्ड्स हैं उनसे सम्मानित किया गया है, जैसे कि Padmashri, Padma Bhushan and the Padma Vibhushan. And अगर हम देखें तो उन्हें 2001 के अंदर, अभी रिसेंटली 2001 के अंदर उन्हें अवार्ड मिला था Bharat Ratna, India's highest civilian award, यानी कि भारत रत्न इंडिया के जो हाईएस्ट सिविलियन होते हैं उनको मिलता है। एंड 2001 में उस्ताद bismillah khan को ये अवार्ड मिला था। तो ये भी आपको याद रखना है। इंडियन अवार्ड्स कौन-कौन से हो गए? पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, भारत रत्न। और अगर फॉरेन अवार्ड्स में देखो तो उन्होंने लिंकन हॉल में, अ, परफॉर्मेंस दी थी और ग्रेट एक्सपोजिशन एट मॉन्ट्रियल में करा था and, uh, you can say that Cannes art festival and Osaka trade fair में। से भी जो bismillah khan थे उनको बहुत ऑफर्स आते थे। एक बार उनका एक स्टूडेंट कहता है कि आप हमारे साथ या फॉरेन कंट्री में ही रुक जाओ, मैं यहाँ पे बिल्कुल बनारस लाइक एटमॉस्फेयर क्रिएट कर दूंगा। तो तब उनको bismillah khan पता है क्या जवाब देते हैं कि bismillah khan उनको कहते हैं दैट तुम बनारस जैसा एटमॉस्फेयर तो क्रिएट कर दोगे बट बनारस की गंगा क्या यूएसए में लेकर आ सकते हो? तो उनका स्टूडेंट चुप हो जाता है। तो ये हमें दिखाता है दैट जो bismillah khan थे वो हमें बताते हैं दैट वो बनारस को और जो इंडिया का जो कल्चर है उसको बहुत ज़्यादा मिस करते थे। जब भी वो कभी मुंबई में भी होते थे, जब वो बॉलीवुड के काम से मुंबई में गए या फिर वो फॉरेन कंट्रीज़ में होते थे, तो ही ऑलवेज मिसेस इंडिया। ठीक है, and specially he was very fond of Dumraon and Banaras. Dumraon का है उनका होम टाउन बिहार में और बनारस उनकी फेवरेट प्लेसेस थी और उन्हें वो कभी नहीं भूल पाए। He could not stay away from Banaras because the river Ganga was there. सबसे मेन रीज़न उनका कनेक्ट रहने का बनारस से क्या था? River Ganga. He has got huge success in the celluloid world, यानी कि उनको बहुत success milli. He gave his music in two films. अब हमने अचीवमेंट्स पढ़ लिए थे, इंडियन अचीवमेंट्स पढ़े, फॉरेन अचीवमेंट्स पढ़े। अब बॉलीवुड में उनको क्या-क्या अचीवमेंट्स मिले थे, let us see. He gave music, दो फिल्म्स में उन्होंने म्यूजिक दिया था।
In two films.
उन दो मूवीज़ का नाम क्या है? एक है गूंज उठे शहनाई एंड दूसरी एक साउथ मूवी थी सनाधि अपना। ठीक है, दो ये आपको याद रखना है कौन कौन सी म्यूजिक दिया था उन्होंने कौन कौन सी दो मूवीज़ के अंदर। एंड उनका एक रिकॉर्ड ब्रेकर सॉन्ग है जिसका नाम क्या है, दिल का खिलौना है टूट गया। तो ये जो एक सॉन्ग था ये रिकॉर्ड ब्रेकर सॉन्ग है ऑफ bismillah khan, तो ये भी आपको याद रखना है। तो bismillah khan को उनकी लाइफ में बहुत फेम मिला।
Bismillah Khan ने
देखो बॉलीवुड में वर्क करा, काफ़ी काम करा उन्होंने बॉलीवुड में, दो मूवीज़ में दिया, एक उनका जो सॉन्ग था वो भी रिकॉर्ड ब्रेकर हुआ। बट देखो उन्होंने क्या बोला that he could not come terms with the artificial glamour of the film world and remained a true devotee of music throughout his life. यानी कि उन्होंने बहुत ज़्यादा बॉलीवुड में काम नहीं किया। उन्होंने क्या कहा, आपने देखा है ना बॉलीवुड कैसा है, आर्टिफिशियल ग्लैमर, फेम, फेम के पीछे सब लोग भागते हैं, ग्लैमरस चीज़ें, ठीक है। तो उनको वो सब चीज़ें पसंद नहीं आई, तो इसलिए वो ट्रू डिवोटी बने म्यूज़िक के।
सारे के सारे
तो उनके जो अवार्ड्स हैं उनको हम रिवाइज कर लेते हैं, क्या क्या अवार्ड्स मिले थे bismillah khan जी को। तो उनको पहला ब्रेक मिला था अपना ऑल इंडिया रेडियो में लखनऊ में 1938। He also played Shehnai on 15 August 1947 from Red Fort in presence of Pandit Nehru. हमारी फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर के साथ में उन्होंने शहनाई प्ले करी थी, कब? जिस दिन हमें इंडिपेंडेंस मिला था। Bismillah Khan gave memorable performances both in India and abroad. तो इंडिया अब्रॉड दोनों ही बाहर के देश में, इंडिया में हर जगह उन्होंने अच्छी अच्छी परफॉर्मेंसेस दी थी। इन्होंने बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं। He gave music in two movies, Goonj Uthi Shehnai and Sanadi Apna. दो मूवीज़ के अंदर भी उन्होंने म्यूज़िक कंपोज करा था। And he was so fond of his motherland India that जब उनको ऑफर आता है हेड ऑफ शहनाई, अ, स्कूल का बनने का इन यूएसए, तो वो क्या कहते हैं कि मैं गंगा के बिना नहीं रह सकता हूँ। In 2001 Ustad Bismillah Khan was awarded the Bharat Ratna. 2001 में उन्हें भारत रत्न मिला। तो अब जो ये इन पूरा चैप्टर हमने पढ़ा, हमने उस्ताद bismillah khan के बारे में पढ़ा, कैसे वो जब छोटे थे तो चैता गाया करते थे। कहाँ पे? डुमरांव में, बिहार में चैता गाते थे ना, वो एक भोजपुरी सॉन्ग गाते थे मंदिर में। एंड उसमें उनको फर्स्ट अवार्ड उनका क्या था, 1.25 केजी का एक लड्डू। फिर जब वो अपने मामा के यहाँ गए बनारस में, उन्होंने मामा को शहनाई बजाते हुए देखा, तो उनको देख के उनका पैशन और डेवलप हो गया शहनाई बजाने के लिए। उन्होंने सीखी शहनाई बजानी और वो बहुत सक्सेसफुल हुए अपने इस करियर में। बट स्टिल आप यहाँ पे देख सकते हो, in the end his life is a perfect example of rich cultural heritage of India.
से
बहुत प्यार करते थे एंड इंडिया के रिच कल्चरल हेरिटेज से, एंड गंगा के बिना वो, गंगा रिवर के बैंक्स के बिना वो नहीं रह सकते थे। एंड अगर आप ऑन द होल देखो तो ही वॉज अ मुस्लिम, वो एक मुस्लिम थे, बट इन्होंने हमेशा अपनी लाइफ में अलग-अलग हिंदू टेम्पल्स में जाके शहनाई बजाई। फॉर एग्जाम्पल जो काशी विश्वनाथ टेम्पल है वहाँ पे ये बहुत समय तक इन्होंने शहनाई प्ले करी। तो इसलिए ये हमें पूरा लाइफ टाइम दिखाया है इसमें उस्ताद bismillah khan का, कैसे वो इतने ज़्यादा फेमस हुए। फेमस के साथ साथ वो बिल्कुल ही अपनी लाइफ को उन्होंने नॉर्मल तरीके से जिया, उनमें कोई प्राउड नहीं था, and he loved India. Okay, तो with this we are ending this chapter. I class 9 के सारे चैप्टर्स मैंने पढ़ा दिए हैं।
तो होप ये चैप्टर।
class 9 English की प्लेलिस्ट गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, वहाँ आपको class 9 के सारे के सारे चैप्टर्स मिलेंगे। एंड अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप टोल्ड you उसके लिए आपको इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल रहा है। And I will teach class 9 science and S S T also. तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एस एस टी एंड साइंस की प्लेलिस्ट भी है। तो जैसे जैसे मैं वीडियोस बनाती रहूँगी वहाँ पे एस एस टी एंड साइंस के सारे चैप्टर्स की वीडियो आती रहेगी। So bye bye, take care, best of luck. अभी भी आपको इस चैप्टर में कोई प्रॉब्लम है, you can ask me down in the comment section. And now I will meet you in the next video.